देखो बच्चे, तो यहाँ पर ऐसी क्या खास बात है जो हम इसे पढ़ रहे हैं। एक्चुअल में क्या होता है बच्चों, यहाँ पर आई, ई और ए, ये मैंने आपको बताया। तो इसके अंदर जैसे Prism में अगर हम कोई एक्सपेरिमेंट कंडक्ट करते हैं, एक्टिविटी कंडक्ट करते हैं, जैसे कि अभी आप लोगों के प्रैक्टिकल्स होंगे तो आप लोगों को एक्टिविटी कंडक्ट करोगे। अगर जैसे हम एंगल ऑफ इंसिडेंस चेंज करते हैं, अगर हम एंगल ऑफ इंसिडेंस चेंज करते हैं तो इससे एंगल ऑफ इमरजेंस भी चेंज होता है। एंड उसके साथ साथ देखो बच्चों, मैं फिर से रिपीट कर रहा हूँ, जब हम Prism में कुछ चेंजेस करके देखते हैं, एंगल ऑफ इंसिडेंस चेंज करते हैं तो एंगल ऑफ इमरजेंस चेंज होता है और साथ साथ में एंगल ऑफ डेविएशन भी चेंज होता है। तो ये एक्टिविटी देखने को आपको मिलेगी जब आपका अभी स्कूल खुलेगा तो आपको Prism में ये एक्टिविटी कराई जाएगी। अलग-अलग एंगल ऑफ इंसिडेंस पे अलग-अलग एंगल ऑफ इमरजेंस होगा और अलग-अलग एंगल ऑफ डेविएशन मिलेगा। क्या आपको ये बात समझ में आ रही है बच्चों? आप लोगों को, अ, Prism में अलग-अलग एक्टिविटी करनी होगी। पिन से पिन्स लगाकर, जैसे ग्लास लैब में अपनी टेंथ क्लास में आपने एक्टिविटी की थी, ठीक वैसे ही Prism में भी आपको एक्टिविटी आपने शायद में भी टेंथ क्लास में की हो, बट यहाँ पर उस एक्टिविटी को कई बार रिपीट करना पड़ता है। अलग-अलग एंगल ऑफ इंसिडेंस के लिए अगर आपको अलग-अलग एंगल ऑफ इमरजेंस मिलेगा, अलग-अलग एंगल ऑफ डेविएशन मिलेगा। आप लोग एक टेबल बनाओगे, एक टेबल बनाएँगे हम जब एक्टिविटी करेंगे आप लोग स्कूल में, तो आप लोग एक टेबल बनाओगे। एंगल ऑफ इंसिडेंस चेंज करोगे तो यहाँ पर एक में होगा एंगल ऑफ आई, ई और डेल्टा। अच्छा बच्चों ये बताओ इनमें से कौन सा आप चेंज करोगे और किसको आप स्टडी करोगे?
सर एंगल ऑफ इंसिडेंस को चेंज करेंगे और एंगल ऑफ इमरजेंस को सर स्टडी करेंगे।
स्टडी करेंगे और एंगल ऑफ डेविएशन को भी स्टडी करोगे। तो आई को आप चेंज करोगे, जैसे आई मान लो थर्टी डिग्री हो गया, ऐसे फिर आप अलग फोर्टी फाइव डिग्री हो गया, सिक्सटी डिग्री हो गया, ऐसे हम एक्सपेरिमेंट कंडक्ट करेंगे।
यस
उसके लिए हमें एंगल ऑफ इमरजेंस और एंगल ऑफ डेविएशन मिलेगा। और साथ साथ में देखो बच्चों, एक्चुअली क्या होता है कि हम एक ग्राफ भी ड्रॉ करते हैं जो कि एंगल ऑफ डेविएशन और एंगल ऑफ इंसिडेंस के वर्सेस ग्राफ होगा, जो एक्टिविटी में प्लॉट करना होता है। ये होता है angle of deviation, angle of deviation और इंसिडेंस एंगल में। कैसे कैसे हम इंसिडेंस एंगल चेंज कर रहे हैं तो कैसे कैसे डेविएशन चेंज हो रहा है, इसका भी हम एक ग्राफ स्टडी करते हैं। तो देखो अच्छा जैसे मान लो कि मैं आ, कुछ रैंडम सेट ऑफ़ वैल्यूज़ ले रहा हूँ अपने पास यहाँ पर और थोड़ा समझाने के लिए आप लोगों को। हम्म। मान लो तीन वैल्यूज़ ले लेते हैं हम लोग काफ़ी है सफिशिएंट है ठीक है। तो हमने एक्सपेरिमेंट कंडक्ट किया आई की वैल्यू थर्टी फोर्टी फाइव सिक्सटी थी। मान लो ई की वैल्यू हमें मिली सिक्सटी फोर्टी फाइव एंड थर्टी और डेविएशन मिल गया मान लो हमें seventy degree forty five degree seventy degree ऐसे कोई डेविएशन वगैरह मिल रहा है हम लोग को। तो ऐसा ये एक टेबल सी बनती है। तो जब हम लोगों के पास ये टेबल मिल बनती है तो उसमें दो तीन रिजल्ट्स हमारे पास आते हैं जो कि बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं समझने। पहला रिज़ल्ट ध्यान से सुनना बच्चों, बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत ध्यान से सुनते जाना। जैसे आप फ़र्स्ट केस देखो, अगर आई थर्टी है तो ई सिक्सटी है, और थर्ड केस देखो, अगर आई सिक्सटी है तो ई थर्टी है मतलब कि आई और ई इंटरचेंजेबल है। इंटरचेंजेबल का मतलब क्या होता है? जैसे मान लो किसी सिचुएशन में अगर आई फिफ्टीन डिग्री है लेटेस्ट टेक किसी केस में, और ई सेवेंटी फाइव डिग्री है मतलब अगर रे 15 डिग्री पे एंटर की है और एंगल ऑफ़ इमरजेंस 75 है 75 भी हो सकता है 70 भी हो सकता है, कुछ भी हो, जैसे मान लो कुछ भी लेटर कुछ भी हो, जैसे मान लो आई अगर 75 है लेटेस्ट टेक ये कुछ भी है थर्टी डिग्री जैसे मान लो हो गया 60 डिग्री है, चलो। तो अगर एंगल ऑफ़ इंसिडेंस इसकी जगह ये कर दोगे तो एंगल ऑफ़ इमरजेंस ये हो जाएगा मतलब कि इंटरचेंज हो जाएगा। क्या बात समझ में आई? अब कई बच्चे कहते हैं, सर, ऐसा कैसे समझ में नहीं आया? देखो यार, ये एक रे जा रही है। आ, ये आपको फिगर दिख रही है अच्छे से आ, इसको देखो एक बार। तो इसमें क्या है कुछ नहीं बच्चों जैसे मान लो कि एरो हटा दिए मैंने इस रे पहले लेफ़्ट टू राइट जा रही थी अब रे क्या है राइट टू लेफ़्ट जा रही थी सॉरी मतलब राइट साइड जा रही थी मतलब अब रे इधर जा रही है उल्टी ऐसे यहाँ से जा रही है। क्या हुआ बताना? अगर रे यहाँ से जा रही है मैंने एरो दिखाया है क्या हुआ? अब ई आई है और आई ई हो जाएगा।
सर ई आई बन गया आई ई बन गया।
तो पा वही अच्छा मतलब सेम रहेगा मतलब थोड़ा आपको आइडिया लग गया होगा कि जैसे सेट ऑफ़ वैल्यूज़ में अगर आपके पास कोई सिचुएशन है तो आई ई है मतलब जैसे आई अगर थर्टी डिग्री है और ई सेवेंटी डिग्री है तो जब आई सेवेंटी होगा तो ई थर्टी हो जाएगा इंटरचेंज हो जाएगा। ये चीज़ पहले आपको समझ में आना चाहिए। ठीक है, ये आप लोगों की नॉलेज नॉलेज के लिए बच्चों, ये खासकर चीज़ एग्जामिनेशन में इतनी पूछी नहीं जाती है एंट्रेंस वगैरह में काम आती है ये वाली चीज़। दूसरी जो एग्जामिनेशन में काम आती है वो ये होती है बच्चों कि एक केस बहुत पर्टिकुलर होता है जो कि हमारे पास बीच वाला केस है यहाँ पर, ये देखो एक्सपेरिमेंट के टाइम हमें पता चलता है जब आई और ई बराबर होते हैं, जैसे इसके अंदर हमने 45 45 लिया है, कुछ भी हो सकता है ऑल्दो वो तो रीडिंग पे डिपेंड करता है। उस time angle of deviation minimum होता है। ये क्यों होता है इससे हमारा कोई लेना देना नहीं है, ये एक सिर्फ एक्सपेरिमेंटल स्टडी है। मैं फिर से रिपीट कर रहा हूँ बच्चे, क्यों होता है इससे हमारा कोई लेना देना नहीं है, सिर्फ एक्सपेरिमेंटल स्टडी है। When I is equal to E, deviation will be minimum, minimum deviation. और क्या होता है, ये केस स्पेशल केस होता है। क्या खास बात होती है इसमें, एक तो ये बात हो गई, इसके अंदर कुछ और खास बात भी होती है। इस केस में क्या होता है कि जैसे देखो ये रे डायग्राम है हमारे पास, हम लोगों का कोई Prism का एक रे डायग्राम है, तो मान लो ये Prism है, इसका एक रे डायग्राम ड्रॉ करते हैं, ये, ये एक बार रिफ्लेक्शन, दूसरी बार रिफ्लेक्शन और ये, तो उसमें ये जो रे है ये बेस के पैरेलल आमतौर पे नहीं होती है, आमतौर पे नहीं होती है। सिर्फ इसी केस में ये रे बेस के पैरेलल, अभी देखो बेस के पैरेलल नहीं है, ये, ये पैरेलल नहीं ड्रॉ होगी, नॉन पैरेलल है, थोड़ा सा ऐसा सा है, तिरछी है ये। तो अगर वो केस आएगा ऊपर वाला मिनिमम डेविएशन का, तो ये रे जो रे होगी वो बेस के पैरेलल होगी। कोई डाउट बच्चों, कोई दिक्कत किसी को? ये स्पेशल केस है। और ऐसे केस में बच्चों, जैसे मान लो अब यहाँ पर है, हम कुछ एंगल को नाम दे देते हैं, जैसे ये वाला एंगल है, इसको हमने नाम दे दिया आर वन, इसको दे दिया are to, यहाँ पे जो एंगल है आर वन और are to, तो इनकी वैल्यू भी बराबर होती है। ये सब एक्सपेरिमेंटल स्टडी है। फिर से मैं रिपीट कर रहा हूँ बच्चों, ये सब एक्सपेरिमेंटल स्टडी है। जब आप लोग एक्सपेरिमेंट करोगे तो आपको ये चीज़ देखने को मिलेगी, टेबल वेबल ऐसी बनेगी। तो कई बार एग्जामिनेशन में, अ, टेबल के बेसिस पे क्वेश्चन आ सकता है, क्योंकि आजकल तो पैटर्न वैसा चल रहा है। तो हम बच्चों आपको एक क्वेश्चन देते हैं टेबल के बेसिस पे और आपको उसका आंसर बताना है हमको।
देखो बच्चों 75 क्वेश्चन देखो एक बार। ये आप लोगों के असर्शन रीजन मतलब वो जो एक पैराग्राफ बेस्ड क्वेश्चन है ना, उनमें ऐसे में आ सकता है। बताओ बच्चों क्या आंसर आएगा 75 का।
सर ए का फिफ्टी टू डिग्री है।
शाबाश बच्चे। देखो ज़रूरी नहीं है आपको टेबल में तीनों ही चीज़ें दी हुई हो। तो जैसे कि यहाँ पर हमारा एक केस है तो इसमें एंगल ऑफ़ इंसिडेंस और एंगल ऑफ़ डेविएशन दे रखा है सिर्फ़। तो यहाँ पर क्या किया है, कह रहे किस केस में आई और ई बराबर हो गया। तो देखो तो एक ही स्पेशल केस होता है जिसके बारे में हम बात कर रहे हैं, हमने आपको बताया था। उस स्पेशल केस में क्या होता है, जब आई और ई बराबर होता है तो डेविएशन मिनिमम होता है। तो हम इसी थॉट को लेके सर्च करते हैं। तो एंगल ऑफ़ डेविएशन मिनिमम किस केस में मिल रहा है, इस केस में मिल रहा है। तो इस केस में क्या होगा, इस केस में क्या होगा, आई और ई बराबर होगा। तो अगर आई 52 है तो ई भी क्या होगा, ई भी क्या होगा, 52 डिग्री होगा। समझे बच्चों? बोलो बच्चों बोलो, कोई डाउट किसी को?
यस नो सर
ठीक है ठीक है। और सेकंड में बी में कह रहे हैं इसका रे डायग्राम ड्रॉ कर दो, तो रे डायग्राम ड्रॉ कर देना। बट रे डायग्राम जब ड्रॉ करना तो लेबलिंग भी करनी पड़ेगी। लेबलिंग कैसे, जैसे मान लो लेफ़्ट हैंड साइड पे फिगर है, मैं इसमें दिखा रहा हूँ, यहाँ देखो, तो एंगल ऑफ़ इंसिडेंस 52 है, इसको 52 डिग्री ले लिया। एंगल ऑफ़ इमरजेंस को भी हम क्या ले लेंगे, 52 डिग्री ले लेंगे। और यहाँ एंगल ऑफ़ डेविएशन को दिखा देंगे कितना, 40 डिग्री लिख के दिखा देंगे, मतलब थोड़ा सा अच्छे से ड्रॉ कर देंगे। कोई डाउट किसी बच्चे को इस चीज़ को लेके? बोलो भाई बोलो।
सर फॉर्मूला क्या लगाएँगे इसके अंदर वैसे अगर निकालना हो एंगल ऑफ इमरजेंस?
अगर आपको एंगल ऑफ़ इमरजेंस निकालना है, देखो बच्चे, क्या किसी और केस में, किसी और सिचुएशन में,
नहीं सर मतलब Prism के अंदर जैसे आपने बताया ना सर कि इमरजेंस आ जाता है एंगल ऑफ इमरजेंस, तो क्या फॉर्मूला लगेगा सर इसमें?
देखो बच्चे इसमें तो इस केस में कोई फॉर्मूला नहीं लगेगा, क्योंकि इस केस में तो डायरेक्टली दे रखा है ना कि आई और इसमें क्या लिखा हुआ है। अगर आप क्वेश्चन पढ़ो ए पार्ट में क्या दिया हुआ है कि Angle of emergence is likely equal to angle of incidence. अगर एंगल ऑफ इंसिडेंस और एंगल ऑफ इमरजेंस बराबर है तो एंगल ऑफ इंसिडेंस 52 डिग्री है तो एंगल ऑफ इमरजेंस भी 52 डिग्री ही होगा, क्योंकि बराबर बोल रखा है। देखो क्या लिखा हुआ है, इक्वल है। अच्छा, अगर आप कहना चाहते हो कि कोई और रैंडम सा केस है, किसी और केस में निकालना हो तो क्या लगाएंगे, वो अभी हम देखते हैं, फॉर्मूलेज हमारे पास आएंगे उसके बेसिस पे हम लगाएंगे। समझे बच्चे या नहीं समझे? जैसे मान लो आप कोई रैंडम सा केस कहते हो कि सर ये अच्छा ये बताइए, मान लीजिए सर 30 डिग्री पे रे आ रही है तो कितना एंगल ऑफ इमरजेंस होगा। तो कोई रैंडम केस की बात करते हो तो हम आपको बताएंगे क्या फॉर्मूला होगा, बट स्पेशल केस की बात करते हो तो आई और ई बराबर होते हैं। मैं फिर से रिपीट कर रहा हूँ बच्चों, एक स्पेशल केस होता है जो ज़्यादातर हम डिस्कस करते हैं, अ, वो स्पेशल केस क्या होता है, ये हमारा मान लो Prism है, ये एक रे है, ये टकरा करके बेस के पैरेलल जा रही है, ये बाहर आ रही है। इस केस में एंगल ऑफ इंसिडेंस और एंगल ऑफ इमरजेंस बराबर होता है, आई और ई बराबर होते हैं, और ये मिनिमम डेविएशन वाला केस होता है। तो इस केस में आई और ई बराबर होते हैं, और बाकी केस में आई और ई बराबर नहीं होते हैं, आई और ई बराबर नहीं होते, ये ध्यान रखना। बट, बट I और ई इंटरचेंजेबल होते हैं। चलो बच्चों आगे बढ़ते हैं। खैर तो अब देखो बच्चों, ये सब हमने बेसिक लॉजिक सब समझ लिया है, ठीक है, हमने काफ़ी कुछ समझा है। अब हम आते हैं Prism के डेरिवेशन की तरफ, डेरिवेशन ऑफ Prism, डेरिवेशन की तरफ। तो अब हम ये आपको बताना चाहते हैं कि बच्चे ये डेरिवेशन किस लिए कर रहे हैं, क्या कर रहे हैं और हमें क्या फ़ायदा होगा इस डेरिवेशन को करके, क्योंकि कोई भी डेरिवेशन का कुछ ना कुछ यूज़ होता है। तो यहाँ पर ये क्या है, हाँ ये हमारा Prism है। तो हम यहाँ पर देखो ये अच्छे, एक ग्राफ है, ये ग्राफ से आता है आई एंगल आई और एंगल ऑफ डेविएशन के वर्सेस जो ग्राफ ड्रॉ करते हैं, ऐसा ग्राफ आता है। ये देखो ये ग्राफ थोड़ा सा बता देता हूँ आपको ड्रॉ करके, ऐसा सा आता है। तो इस ग्राफ में क्या होता है, इधर देखो अच्छे अच्छे से। तो जैसे जैसे मान लो कि आपने एंगल ऑफ इंसिडेंस चेंज किया, जैसे लेफ्ट साइड टेबल है आप देख सकते हो, तो एंगल ऑफ इंसिडेंस कम था, जैसे 30 डिग्री था, तो एंगल ऑफ डेविएशन काफ़ी ज़्यादा था। पहली रीडिंग को आप अच्छे से देखो, ठीक है। फिर आपने क्या किया, आपने एंगल ऑफ इंसिडेंस बढ़ाया तो एंगल ऑफ डेविएशन कम हुआ, बट आपने एंगल ऑफ इंसिडेंस और बढ़ाया तो एंगल ऑफ डेविएशन फिर से बढ़ गया। तो ये देख सकते हो कि जैसे जैसे आई बढ़ता जाता है, पहले तो एंगल ऑफ डेविएशन कम होता है, बट एक वैल्यू के बाद उसके बाद फिर से एंगल ऑफ डेविएशन बढ़ने लग जाता है। ये ग्राफ है एंगल ऑफ डेविएशन का एंगल ऑफ इंसिडेंस के साथ। कोई डाउट बच्चों बोलो इस चीज को लेके, बोलो।
बोलो भाई बोलो।
No sir.
जो मिनिमम डेविएशन होता है उसको कई बार हम लोग डी एम से रिप्रेजेंट करते हैं, मतलब मिनिमम डेविएशन। कोई डाउट बच्चों बोलो? मिनिमम डेविएशन, ठीक है। तो ये ग्राफ होता है हमारा। ये जो मैं बता रहा हूँ एक्चुअली क्या है, ये आप ज़्यादा बेहतर समझते हैं अगर आपका एक्सपेरिमेंट यहाँ तक कंडक्ट हो, हो जाता। बट हम अब क्या स्टडी करने वाले हैं, हम देखो अच्छे मिनिमम डेविएशन का फॉर्मूला स्टडी करने वाले थियोरेटिकली। जैसे मान लो प्रैक्टिकली तो आप मिनिमम डेविएशन निकाल सकते हो कि आपने कई सारी सेट ऑफ रीडिंग ली, टेबल ले ली, टेबल में भाई जिसमें कम से कम डेविएशन आ गया वो हो गया मिनिमम डेविएशन। बट अगर आप कहो कि सर ये Prism मैं आपको दे रहा हूँ, बताओ सर इसमें मिनिमम डेविएशन कितना आएगा, तो थियोरेटिकली हम मिनिमम डेविएशन कैसे निकालें? तो हम हम जो डेरिवेशन करने वाले हैं इसमें एक तो हम निकाल सकते हैं मिनिमम डेविएशन, और ये भी देखेंगे कि किसी केस में मिनिमम डेविएशन किन किन फैक्टर्स पे डिपेंड करता है। जैसे मान लो एक Prism है, तो उस Prism में के क्या क्या फैक्टर्स पे डिपेंड करता है कि इसमें मिनिमम डेविएशन कितना होगा, क्या वो एंगल ऑफ Prism पे डिपेंड करता है या मटेरियल ऑफ Prism पे डिपेंड करता है। जैसे आमतौर पे क्या क्या फैक्टर पे मिनिमम डेविएशन डिपेंड कर सकता है। मटेरियल ऑफ Prism, उसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स क्या है मतलब ऑफ Prism. और दो पैरामीटर होते हैं इंपॉर्टेंट Prism के, एक तो Prism किस मटेरियल से बना हुआ है, दूसरा एंगल ऑफ Prism क्या है, ए जिसे कहते हैं एंगल ऑफ Prism ए, ये हमारे पास है। कोई डाउट बच्चों बोलो, चालू करें तो
यस सर.
चालू करते हैं बच्चों। तो सबसे पहले हम लोग पूरा रे, ये हमारा, ये हमारी फिगर है, यहाँ से हम डेरिवेशन चालू करते हैं। Prism है, इंसिडेंट रे, हाँ बोलो बच्चे।
सर सर जैसे वो एंगल ऑफ Prism है तो वो तो सर हाँ जो तीनों वर्टिसेस है तो वहाँ पे सेम ही होगा एंगल ऑफ Prism तो।
देखो बच्चे एक्चुअली क्या है कि ज्योमेट्रिकली एंगल ऑफ Prism कैसे होता है, ये आप अपने जब एक्सपेरिमेंट करोगे तो आपका टीचर दिखाएगा आपको कि जैसे आपके हाथ में जब Prism देगा ना तो बताएगा कैसे। वो मैंने अभी बस थियोरेटिकली ही बताया है, जब आपके हाथ में थ्री डी फिगर का Prism जब आ, आ, हाथ में आएगा तो आपको पता चलेगा कि एंगल ऑफ Prism क्या होता है। फिलहाल तो अच्छे टू डी में ये मान के चलो ये ऊपर वाला एंगल, इसे एंगल ऑफ Prism कहते हैं। Prism में एंगल भी कई कई अलग टाइप के Prism होते हैं, जैसे इक्विलेटरल Prism होता है तो सिक्सटी डिग्री होता है, कई कई Prism में ऐसे होते हैं जिनमें एंगल ऑफ Prism कम होते हैं। बट ज़्यादा मैं बस फिर से रिपीट करूँ, ज़्यादा आपको तब समझ में आएगा जब आपके हाथ में Prism आएगा। तो जब अभी एक्सपेरिमेंट हो आपके हाथ में Prism आए तो टीचर से पूछना बताना कि सर थ्री डी में बताना ये एंगल ऑफ Prism कैसे, कौन सा एंगल होगा इसमें, तो आपको हाथ में बताएँगे रख के। ठीक है बच्चे, बोलो कोई डाउट? बोलो भाई बोलो।
देखो अच्छे, ये हो गया एंगल ऑफ़ इंसिडेंस, ये हो गया एंगल ऑफ़ इमरजेंस, ये हो गया आर वन, ये हो गया are to. इसको नाम दे देते हैं बच्चों ए बी सी डी, ये नाम दे दिया हमने। ये नॉर्मल हो गई, ये दोनों ली, ठीक है। तो देखो अच्छे, डेरिवेशन की स्टार्टिंग काफ़ी अजीब सी होती है और इसमें क्या होता है, सबसे पहले हम कंसिडर करते हैं एक ट्राइंगल और एक क्वाड्रिलेटरल। तो एक ट्राइंगल जो हम कंसिडर करते हैं, ट्राइंगल है वो B C D. B C D कौन सा ट्राइंगल है? ये वाला ट्राइंगल है बच्चों, दिख रहा है,
यस सर.
ठीक है। तो इसमें अगर देखो तो तीन एंगल का सम 180 डिग्री होगा। कौन कौन से? R one, R two plus angle B C D is equal to 180 degree. और इसके बाद हमें लेना पड़ता है क्वाड्रिलेटरल ए बी सी डी, पूरा जो हमने ए बी सी डी लिया है वो क्वाड्रिलेटरल पूरा ए बी सी डी। कोई दिक्कत बच्चों बोलो? पूरा क्वाड्रिलेटरल। अब क्वाड्रिलेटरल के एंगल का सम कितना होता है बच्चों बोलो? 360 होता है। क्या क्या एंगल हुआ क्वाड्रिलेटरल में? एक एंगल हो गया ए, एक हो गया 90, दूसरा भी हो गया 90 और एक हो गया बी सी डी। अब ये कैसे हुआ जरा देखो अच्छे अच्छे से। अब कई बच्चों का क्वेश्चन होगा कि सर ये कैसे हुआ, 90 90 कैसे हुआ? कोई बच्चा बता सकता है 90 90 कैसे हुआ? देखो अच्छा, ये कंप्लीट एंगल जो होगा, देख रहे हैं कंप्लीट एंगल, ये नॉर्मल की वजह से ना, ये देखो ये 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 पिंक कलर में ड्रॉ किया है, ये नॉर्मल और सरफेस में जो एंगल बनता है वो 90 होता है।
सर नॉर्मल की वजह से।
पिंक कलर में जो एंगल है, ये दो एंगल पिंक कलर के जो एंगल है 90, क्यों? क्योंकि नॉर्मल और सरफेस है, देखो ये नॉर्मल है और ये सरफेस है, ये सारे एंगल 90 डिग्री होते हैं। नॉर्मल का जो सरफेस के साथ एंगल होता है वो 90 डिग्री होता है। तो इसी वजह से कोई डाउट किसी को सम, ऐसा तो नहीं समझ में ना आ रहा हो ये पिंक कलर 90 डिग्री क्यों है, क्योंकि भाई नॉर्मल रे है ना, वो जो जो हमने ग्रीन डॉटेड लाइन ड्रॉ की है नॉर्मल है, नॉर्मल और सरफेस में एंगल 90 डिग्री होता ही होता है। देखो जैसे ये नॉर्मल है, ये सरफेस है, ये एंगल, सारे एंगल 90 डिग्री होंगे, तो ये हो गया। अब 90 90 जब उधर जाएँगे तो ये हो जाएगा A plus angle B C D is equal to 180 degree. तो अब हमारे पास दो इक्वेशन है, एक इक्वेशन फर्स्ट हो गई, ये इक्वेशन सेकंड हो गई। इन दोनों इक्वेशन के बेसिस पे अगर आप इनको इक्वेट कराओ इन दोनों को तो क्या आ जाएगा बच्चों? R one plus R two plus angle B C D is equal to A plus angle B C D. B C D से बी सी डी कट गया, A is equal to R one plus R two. कोई डाउट बच्चों इस चीज़ को लेके बोलो। अब क्वेश्चन ये आता है, बच्चे कहते हैं सर डेरिवेशन की स्टार्टिंग में ही आपने ये क्यों करवाया है, मतलब ये करने की क्या नीड थी, मतलब डेरिवेशन कर रहे हैं ठीक है, बट ये क्या कर रहे हैं हम लोग, हम तो देखो यार एक्चुअली क्या होता है, जब कोई हम एक्सप्रेशन निकालते हैं तो उसमें हमें अपने पास जितने भी अननोन पैरामीटर्स होते हैं उनके बीच में एक रिलेशन स्टैब्लिश करनी ज़रूरी होती है।
No sir.
जैसे कि हमारे पास आई है, ई है, आर वन है, are to है, ए है, ये हमारे डिफरेंट डिफरेंट पैरामीटर्स हैं, अलग अलग चीज़ें हैं, अलग अलग एंगल्स हैं। तो हम कोशिश ये करते हैं कि क्या इनके बीच में कोई रिलेशन है, क्या इन इनके बीच में कोई डिपेंडेंसी है, मतलब डिपेंडेंसी मतलब क्या एक को चेंज करेंगे तो उसकी वजह से दूसरे पर असर होगा। तो इसलिए हम ये रिलेशंस ज़बरदस्ती इस्टेब्लिश करते हैं कि क्या क्या उनके बीच की क्या रिलेशंस पॉसिबल हैं। तो ये हमने एक रिलेशन बनाई है, क्या और भी ऐसी रिलेशन आ सकती हैं। अब हम एक और रिलेशन इस्टेब्लिश करते हैं जो एंगल ऑफ डेविएशन के बारे में है, जिसे हम कहते हैं डेल्टा। अब देखो अच्छे, जैसे जब हम इस फिगर की बात करते हैं, जो हमारे पास ये फिगर है Prism की, तो इसमें दो बार डेविएशन हो रहा है। बच्चों बताओ कब कब डेविएशन हो रहा है, दो बार कब कब बोलो।
सर घुस एक टाइम पे घुसने पे और टाइम पे निकलने पे।
हाँ, जब वो इंसिडेंट रे के टाइम पे और इमरजेंट रे के टाइम पे। तो अगर हम कहें कि ज्योमेट्रिकली वैल्यू निकालें एंगल ऑफ डेविएशन की, तो कैसे निकाली जाएगी? देखो अच्छे, ये एक Prism है हमारा। जैसे मान लो कि हमें एक एक करके बहुत डीपली स्टडी करना पड़ेगा। जैसे ये रे जा रही है और ये एंटर कर रही है, तो यहाँ फर्स्ट टाइम जो डेविएशन हुआ यहाँ हुआ, जब वो फर्स्ट टाइम वो एंटर कर रही थी। तो फर्स्ट टाइम में कितना डेविएशन हुआ, जैसे डेविएशन तो दो दो डेविएशन का सम है, फर्स्ट टाइम और सेकंड टाइम। तो ये जो एंगल है इसे हमने नाम दिया आई, इसको नाम दिया हमने आर वन। तो इसमें कितना डेविएशन हुआ, और अगर डेविएशन ना होता तो रे कैसे जाती, वो रे ऐसे जाती। कोई डाउट बच्चों? फर्स्ट टाइम अगर डेविएशन ना होता तो सीधे सीधे, अगर डेविएशन होता ही नहीं तो रे सीधे जाती। कोई डाउट? बोलो बच्चों बोलो। अब वो रे कैसे जा रही है, मतलब मान लो फर्स्ट टाइम, अभी हम फर्स्ट टाइम की बात कर रहे हैं, दोनों को ओवरऑल कंबाइन मत कर देना, समझ रहे हो भाई? पहले डेविएशन की बात कर रहे हैं। कितना डेविएशन हुआ बताओ बच्चे, कोई बच्चा बताएगा इस फिगर के हिसाब से? हेलो, अरे भाई बोलो बोलो बोलो।
बोलो, आवाज आ रही है मेरी बच्चों? आवाज आ रही है? हेलो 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 हेलो, अरे भाई कोई है क्या? नेट नेट नहीं आ रहा क्या बच्चों? नेट तो आ रहा है यार। देखो बच्चों, यहाँ पर अगर देखा जाए तो फर्स्ट सरफेस की हम बात कर रहे हैं। यहाँ पर अगर देखा जाए तो हम फर्स्ट सरफेस की बात कर रहे हैं, तो फर्स्ट सरफेस पे ही अगर डेविएशन ना होता तो इनिशियली रे ऐसे जाती है, फाइनली ऐसे जा रही है। तो पिंक कलर में मैंने आपको दिखाया बच्चों, इतना डेविएशन हुआ है, ये जो आपको डेविएशन है इतना हुआ है, ये डेविएशन हुआ है, ये डेविएशन हुआ है, दिखा रहे। तो इसकी वैल्यू कितनी आएगी, कोई बच्चा बता सकता है कि इसकी वैल्यू कितनी होगी? बोलो। देखो बच्चों, ये रे यूँ सीधे जा रही है ऐसे, ये नॉर्मल है, ये पूरा एंगल आई है, ये पूरा एंगल कितना होगा, ये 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 कंप्लीट एंगल कितना होगा, ये वाला, ये वाला angle।
Sir 180 plus आई होगा क्या इसमें?
देख, देखो अच्छे इस फिगर को देखो, मैं इसको थोड़ा सा अच्छे से साइड में ड्रॉ करता हूँ। देखो ये ब्लू लाइन लाइन को, ब्लू लाइन दिख रही है, इनिशियल लाइन, ब्लू लाइन को ऐसे ड्रॉ करते हैं, ये ब्लू लाइन हो गई, ठीक है। और नॉर्मल को ग्रीन से ड्रॉ कर देता हूँ ऐसे, ये नॉर्मल हो गई, ठीक है। ये एंगल और ये एंगल बराबर होने चाहिए ना पूरे,
Yes sir.
और ये रेड लाइन हो गई, मतलब यहाँ से आके वो डेविएट कर गई, ऐसे चली गई ना, ये रेड लाइन होगी फाइनल वाली, फाइनल इनिशियल, ठीक है।
यस सर.
और ये एंगल हो गया, ये वाला ये एंगल हो गया, ये हो गया आर वन, ये हो गया are, तो ये हुआ डेविएशन वन।
Sir I minus R one.
तो ये पूरा कंप्लीट एंगल मैंने बताया था ग्रीन, दोनों बराबर होने चाहिए, बराबर होने चाहिए मतलब आई किसके बराबर होना चाहिए, delta one plus R one, मतलब क्या होना चाहिए, डेल्टा वन क्या होना चाहिए, I minus R one.
I minus R one R one.
समझो बच्चों, समझ रहे हो?
Yes sir.
इतना डेविएट कर गया ना, इतना इतना डेविएट कर गया। और ये सामने, आमने सामने वाले एंगल बराबर है पूरा, ये पूरा कंप्लीट एंगल लेफ़्ट साइड वाला पूरा कंप्लीट एंगल बड़ा वाला और राइट साइड वाला कंप्लीट एंगल बराबर है। तो फ़र्स्ट टाइम जो डेविएशन हुआ, देख लो अच्छे अच्छे से देख लो, कोई अगर आपको लग रहा हो तो पूछ लो, मैं बता देता हूँ, फिर से आपको बता देता हूँ। ये लेफ़्ट साइड वाला कंप्लीट बड़ा एंगल और राइट साइड वाला कंप्लीट बड़ा एंगल पूरा बराबर बराबर होगा, बराबर बराबर है। जब लेफ़्ट साइड में तो सिर्फ़ आई है, राइट साइड में क्या है, delta one plus R one है। तो फ़र्स्ट टाइम जो डेविएशन हुआ वो आई माइनस आर वन हुआ। तो बट खैर ये टोटल डेविएशन नहीं है, ये तो फ़र्स्ट टाइम का डेविएशन है, सेकंड टाइम का डेविएशन भी होता है। तो सेकंड टाइम का डेविएशन का फिगर मैं नहीं दिखा रहा हूँ, ज़्यादा कंफ्यूजन हो जाएगा, ज़्यादा ज़्यादा छोटी छोटी चीज़ें में जाएँगे तो। जैसे टोटल डेविएशन की बात की जाए तो फ़र्स्ट टाइम का डेविएशन प्लस सेकंड टाइम का डेविएशन, फ़र्स्ट टाइम का डेविएशन क्या आ गया आई माइनस आर वन, तो ऐसे ही सेकंड टाइम का डेविएशन आता है ई माइनस are to. ये तो मैं दिखाऊँगा नहीं, उसकी फिगर नहीं दिखाऊँगा क्योंकि बहुत ज़्यादा कंफ्यूजन हो जाता है, ये इतना हमें नीड नहीं है उस चीज़ को दिखाने की। तो टोटल डेविएशन कितना आ जाएगा, आई और ई को साथ ले लेते हैं, I plus E minus R one plus R two common ले लेते हैं, ये आ जाएगा। कोई डाउट बच्चे बोलो?
नो सर
ये सेकंड इक्वेशन आई हमारी। बस बच्चों किसी को क्लास तो नहीं है अभी?
है सर।
ठीक है बच्चे एक दो मिनट दे दो आ, मुझे आ, कितने बजे क्लास?
आठ दस पे।
ठीक है बच्चे बस मैं फ्री करता हूँ जल्दी।
दो मिनट है अभी।
हाँ तो अब देखो बच्चे ये फ़र्स्ट और सेकंड इक्वेशन आई है हमारी। आ, क्या क्या एक बार मैं एक साथ ही लिख दूँ तो ज़्यादा बेटर है। एक इक्वेशन ये आई है एंड यार मुझे एक चीज़ समझ नहीं आई, इतनी लेट कौन सी क्लास होती है यार, ज़्यादा लेट नहीं है आठ से नौ की क्लास,
आठ से नौ नहीं होती ना सर।
फिर क्या होती है?
सर नौ बजे एक और बैच होता है सर का।
वाह क्या बात है। <laughs> चलो अच्छे, यहाँ अगर इसकी वैल्यू पुट कर दें तो ये क्या आ जाएगा, ये फर्स्ट है, ये सेकंड है, I plus E minus A, यहाँ तक है बच्चों। ये एंगल ऑफ डेविएशन का एक फॉर्मूला है। तो बच्चों यहाँ तक हमने कर लिया है, आ, बाकी थोड़ा सा पोर्शन बचा है, हम नेक्स्ट क्लास में से आगे कंटिन्यू कर, कर लेंगे, ज़्यादा कुछ नहीं है, यहीं से हम आगे कंटिन्यू कर लेंगे। कोई डाउट बच्चों? बोलो बोलो भाई बोलो, हाँ बोलो बोलो।
सर सर जैसे वो प्रीवियस चैप्टर्स की सर जो आपने।